इस वीडियो में हम सीखेंगे की वाटरफॉल याने की जड़ने कैसे बनते हैं तो होता ये है कि पानी या नदी की एक थारा जब एक उचे स्थर के चट्टान के किनारे से बहती हुई निचले जमीन की ओर गिरती है तब जड़ने का निर्मान होता है आपको ये समझना होगा कि नदी का जो तल है याने की रिवर बेट समय के साथ कठोर चट्टान से नरम चट्टान में बदल जाता है तो क्या होता है कि नदी दो अलग-अलग तरह के प्लाटफॉर्म्स पर बहती है एक प्लाटफॉर्म सक्थ चट्टान का बना होता है और दूसरा नरम मिट्टी का जब नदी सक्थ चट्टान वाली लेर पर बहती है तो उस पे नदी के द्वारा घिसाव और कटाफ बहुती धीमे गती से होता है और दूसरी तरफ नरम मिट्टी से जो बना लेर है उस पे नदी के द्वारा घिसाव और कटाफ बड़ी तेजी से होता है समय के साथ नरम मिट्टी की लेर मिट जाती है क्योंकि नदी अपनी बहाफ के साथ मिट्टी, मलबा बहुत कुछ ले जाती है इस कारण वहाँ एक land depression बन जाता है अब जब पानी सक्त चटान के उपर से बहता है और नरम मिट्टी के लेर पर गिरता है ये एक plunge pool बनाता है क्योंकि gravity यानि के गुरत्वा कशन के प्रभाव के कारण पानी की गती बढ़ जाती है नीचे गिरते वक्त आप देखेंगे कि नीचे की ओर एक plunge pool बन जाता है इसके अलावा ये नरम मिट्टी का लेर समय के साथ घिस्ते घिस्ते कट जाता है जैसे जैसे undercutting होती रहती है एक समय ऐसा आता है जब ये लटकती हुई चटान unstable होकर टूट जाती है और फिर नदी वापस से सक्ट चटान पे एक नया किनारा बना लेती है और वापस से ये सारा process दुबारा से चलता रहता है